सो गाइस, क्या फिर से dhruv rathee को यूट्यूबर्स ने एक्सपोज कर दिया? यस गाइस, dhruv rathee ने यूपी गवर्नमेंट की एक पॉलिसी को लेकर उन्हें क्रिटिसाइज किया था, पर वो उन पर उल्टा ही पड़ गया। तो कॉन्टेक्स्ट क्या है मैं बता देता हूँ। सो रिसेंटली यूपी गवर्नमेंट ने new social media policy introduce की है, जिसमें वो social media इन्फ्लुएंसर्स को गवर्नमेंट की स्कीम एंड पॉलिसीज को प्रमोट करने के लिए पैसे देंगे। जैसे कि Twitter, Facebook and Instagram influencer को दो से पांच लाख रुपए महीने मिलेंगे, और जो लोग यूट्यूब पर लॉन्ग शॉर्ट एंड पॉडकास्ट के थ्रू प्रमोट करेंगे उन्हें चार से आठ लाख रुपए महीने मिलेंगे। साथ ही जो क्रिएटर्स गवर्नमेंट की स्कीम से रिलेटेड ऑब्सीन या मिसलीडिंग कंटेंट पोस्ट करेंगे उन क्रिएटर्स के अगेंस्ट यूपी गवर्नमेंट कड़ी कार्रवाई करेगी। सो, इस पॉलिसी को लेकर dhruv rathee का reaction आया। वो एज यूजुअल यूपी गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज किए। वो लिखे, UP government is saying it will pay up to eight lakh to influencers to promote the government. This is legalized bribery from taxpayers money. Any influencer who does this should be publicly shamed. Basically वो कहे टैक्स पेयर के पैसों से यूपी गवर्नमेंट प्रमोशन के लिए इन्फ्लुएंसर्स को पैसा देगी तो ये लीगलाइज्ड रिश्वतखोरी है, और जो इन्फ्लुएंसर ये करेगा उसे शर्मिंदा होना चाहिए। हालांकि यूपी गवर्नमेंट ने उनकी स्कीम एंड पॉलिसीज को प्रमोट करने की बात कही थी, ना कि गवर्नमेंट को प्रमोट करने की। सो इस पे काफी सारे क्रिएटर्स ने dhruv rathee को काउंटर किया। सबसे पहले peepoye उन्हें रिप्लाई दिए। वो इस पे लिखे, Dhruv Rathee, it is funny how you miss the part where UP's plan mirror the Aam Aadmi Party Punjab influencer empowerment policy 2023, offering 8 lakh to influencers with over a million subscribers. When Aam Aadmi Party used taxpayers money for the same purpose, you conveniently ignored it. Why always a selective outrage, bruh? Or does it count as legalized bribery when it is not your favorite party pulling the strings? Let's be fair, shall we? Talk logic and no bias, fair. Basically उनका कहना था कि पहले आम आदमी पार्टी ने अपनी सरकार में पंजाब में ये पॉलिसी 2023 में इंट्रोड्यूस की थी, तो तब dhruv rathee को क्यों नहीं दिखा कि वहां टैक्स पेयर्स का पैसा उड़ाया जा रहा है, और अभी बीजेपी ये पॉलिसी लाई और उन्हें बीजेपी पसंद नहीं है, इसीलिए वो ये मुद्दा उठा रहे हैं। ऑल्सो इस पे flying beast ने भी dhruv rathee से सवाल किया। वो कहे, should all newspaper and TV channels be also shamed who show paid ads to promote any government in power. Basically dhruv rathee ने अपने ट्वीट में कहा था कि जो भी इन्फ्लुएंसर प्रमोट करेगा उसे शर्मिंदा होना चाहिए। तो यही flying beast का भी कहना है कि newspaper and TV channel वालों को भी शर्मिंदा होना चाहिए फिर कि वो पावर में बैठी किसी भी गवर्नमेंट का पेड प्रमोशन करते हैं। बाकी गाइज, अगर आप क्रिएटर हो तो आपको क्या लगता है यूपी गवर्नमेंट ने सही किया, और क्या dhruv rathee को आम आदमी पार्टी को भी क्रिटिसाइज करना चाहिए था जब ये पॉलिसी 2023 में इंट्रोड्यूस हुई थी? बाकी गाइज, आपको इस पे क्या लगता है अपना ओपिनियन कमेंट करके जरूर से बताना। वीडियो को यहाँ तक देख रहे हो तो होप करता हूँ आप एक लाइक जरूर से कर देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।